पिछले मॉड्यूल में मैंने आपसे कहा कि मैं आपको थोड़ी तफसील में बताऊंगा कि स्टैटिस्टिक्स आपको क्या ऑफ़र कर सकती है, यानी इसके अंदर क्या क्या एनालिसिस की गुंजाइश है। अब हम उसको थोड़ी सी तफसील से देखते हैं स्लाइड में। मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि स्टैटिस्टिक्स में दो तरह के स्टैट्स हैं, डिस्क्रिप्टिव और इन्फ्रेंशियल। इस मॉड्यूल में हम डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स हम किसको कहते हैं, एक तो हमने पहले पढ़ा कि देखिए जिसमें आप डाटे को समराइज़ करते हैं और मुख्तलिफ़ सूरतों में प्रेजेंट करते हैं, हम कहते हैं कि डाटे की हम डिस्क्रिप्शन कर रहे हैं, वजाहत फरमा, डिस्क्राइब कर रहे हैं डाटे को। डिस्क्राइब करने के लिए दो तरह के मेयर्स इस्तेमाल किए जाते हैं। एक को आप कहते हैं मेयर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी और दूसरे को आप कहते हैं मेयर्स ऑफ डिस्पर्शन। ये दो तरह के मेयर्स यूज़ होंगे। अच्छा, मेयर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी आपने सब ने इनके नाम सुन रखे होंगे, मीन, मीडियन, मोड, ये तीनों एवरेज निकालने के तरीके हैं। देखिए उस लफ्ज़ पे गौर करिए, मेयर्स किस चीज़ के हैं? सेंट्रल टेंडेंसी। कोई डेटा अगर उसका समराइज़ करना हो तो उसकी सेंट्रल वैल्यू क्या है उसके ज़रिए से डिस्क्राइब होता है। और इसमें सेंट्रल वैल्यू निकालने के तीन तरीके हैं जो अमूमन इस्तेमाल होते हैं, उनमें मीन है, मीडियन है और मोड है। मीन कब यूज़ करना है, मीडियन कब यूज़ करना है, मोड कब यूज़ करना है, ये फैसला करना अहम बात है। हैं तो तीनों ही मेयर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी। हमने जब लेवल्स ऑफ मेजरमेंट डाटे के पढ़े थे तो वहाँ हमने ये बात की थी कि देखिए जब भी आपका डाटा नॉमिनल नेचर का होगा तो आप उसका सेंट्रल, उसकी सेंट्रल टेंडेंसी या उसकी सेंट्रल वैल्यू निकालने के लिए आप मोड निकालेंगे। जब आपका डाटा ऑर्डिनल नेचर का होगा, उसमें तरतीब होगी, ऑर्डर होगा, तो आप उसको उसके लिए मीडियन निकालते हैं। और अगर आपका डाटा इंटरवल या रेशो नेचर का है तो आप उसका मीन निकालते हैं। अब मैं एक दो दो लाइनों में एक्सप्लेन कर देता हूँ कि निकालते कैसे हैं। मतलब देखिए मोड का क्या मतलब है। मैंने फ़र्ज़ कर लीजिए मुख्तलिफ़ लोगों का जेंडर पूछा किसी क्वेश्चन में, मेरा वेरिएबल था जेंडर, कुछ ने मेल को टिक किया होगा, कुछ ने फीमेल को।
मेल को फ़र्ज़ कर लें हमने वन कोड किया हुआ था, फीमेल को टू। तो अब जब डाटा मुकम्मल आ जाएगा तो मुझे कोई पूछता है कि अच्छा आपका डाटा जो है वो प्राइमरीली कैसा है, मेल डोमिनेटेड है या फीमेल डोमिनेटेड है। तो मैं काउंट कर लूँगा कि उसमें मेल ज़्यादा हैं या फीमेल ज़्यादा हैं। जिनकी काउंटिंग ज़्यादा होगी मैं कहूँगा मेरे डाटा की सेंट्रल टेंडेंसी ये है। अगर फीमेल ज़्यादा है तो मैं कहूँगा ये ज़्यादा फीमेल ओरिएंटेड ग्रुप है, फीमेल इसमें ज़्यादा थी, और वही उसकी सेंट्रल वैल्यू कहलाएगा। मैंने सिर्फ नंबर काउंट कर लिया, ये मोड है। मीडियन कब है? जब उसमें ऑर्डर होता है। मैंने एक क्लास में खड़ा हो गया तो मुझे कोई पूछता है अच्छा बताइए इस क्लास की हाइट क्या है, एवरेज हाइट। अब उनकी हाइट ऑर्डर में, तो मैं क्या करता हूँ उनको एक तरतीब से खड़ा कर लेता हूँ, सबसे ज़्यादा हाइट वाला यहाँ खड़ा हो जाए, सबसे कम वाला इधर आ जाए, और अपनी हाइट इसी तरतीब से आप सब खड़े हो जाएं कि सबसे टॉल इधर है और फिर जूँ जूँ कद छोटा हो रहा है तो इधर लाइन बनाते जाएं। जब उन्होंने लाइन बना ली तो मैं उनमें से जो सब आधे इधर से निकाल देता हूँ, आधे इधर से निकाल देता हूँ, और देखता हूँ सेंटर में कौन आ रहा है। Let's say सिर्फ समझाने के लिए कि 25 लोगों की क्लास थी, वो लाइन में खड़े हो गए, तो मैंने 12 लोग राइट साइड से निकाल दिए, 12 लोग लेफ्ट साइड से निकाल दिए, तो 24 निकल गए, जो अब बच गया वो सेंटर वाला है। उसकी हाइट नाप लेता हूँ और कहता हूँ कि इस ग्रुप की एवरेज हाइट इतनी है। तो ये अगर मैं इस तरीके से करूँगा तो मैं कहूँगा मैंने ग्रुप का मीडियन निकाल लिया। और मीन क्या है कि आप किसी ग्रुप में तमाम लोगों की एज एज की एवरेज निकालें, सबकी एज को सम करें, टोटल करें और उस ग्रुप में जितने लोग थे उनके नंबर से डिवाइड कर दें। मतलब 25 लोग थे, हर एक ने अपनी एज बताई, मैंने सबकी एज को ऐड अप कर लिया, जो टोटल नंबर आया उसको मैंने डिवाइड कर दिया 25 से, क्योंकि 25 लोग थे, तो जो जवाब आएगा मैं कहूँगा ये इसका मीन निकल आया। तो ये इस तरह से आप इनमें से कोई मेजर, और इनका फैसला कैसे करना है कि कौन सा निकालना है, वो आपने डेटे का लेवल ऑफ मेजरमेंट देख के फैसला करना है। नॉमिनल डेटा होगा तो मोड निकालिएगा, ऑर्डिनल होगा तो मीडियन, और अगर आपका डेटा इंटरवल है या रेशो है तो आप मीन निकालेंगे। इससे आपको डेटे की सेंट्रल वैल्यू पता लग। लेकिन जैसे मैंने पहले कहा, तमाम के तमाम लोग किसी भी डेटा सेट में सेंटर में नहीं होते, एवरेज नहीं होते, बहुत से लोग इससे नीचे भी होते हैं, बहुत से लोग इससे ऊपर भी होते हैं, ज़्यादा भी होता है स्कोर। तो अब ये समझ आ गई मुझे कि सेंट्रल वैल्यू ये है। तो दूसरा मेजर जो हम इस्तेमाल करते हैं डेटा को डिस्क्राइब करने में, वो उसके मिडिल पॉइंट का मैक्सिमम और मिनिमम से फ़र्क कितना है, ये देखना चाहते हैं। ये देखने के लिए जो आप जो जो तरीके इस्तेमाल करते हैं उनको आप कहते हैं मेजर्स ऑफ डिस्पर्शन।
डिस्पर्स होना फैलाव उर्दू में कहें तो। तो सेंट्रल वैल्यू ये है, ये सेंट्रल वैल्यू के दोनों अतराफ ज़्यादा और कम डाटा कितना फैला हुआ है, कहाँ तक जाता है, ये वाली बात अगर मैं तयन कर लूँ तो निकाल लूँ तो मैं कहूँगा मैंने डाटे की डिस्पर्शन निकाल ली है। और डिस्पर्शन निकालने के तरीके रेंज है, क्वार्टाइल है, परसेंटाइल है, स्टैंडर्ड डेविएशन है और वेरिएंस है। इनमें से आप कौन सा कब इस्तेमाल करते हैं ये आपके बुनियादी तौर पे असल में रिसर्च के कोर्स से ज़्यादा ये आपके डाटा एनालिसिस के कोर्स में इसकी तफसील है। मैं चाहूँ कि अगर दो मिनट में इस सारे को एक्सप्लेन करूँ तो ये मेरे लिए पॉसिबल नहीं होगा, लेकिन इनके नाम आपके सामने रखने से मुराद ये है कि अगर आप इसको पढ़ना चाहते हैं तो आप इसको खुद अपनी किताब में या जो डाटा एनालिसिस का कोर्स पढ़ेंगे आप उसमें आप पढ़ सकते हैं। इनमें से जो सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला मेयर है वो स्टैंडर्ड डेविएशन है जो हम इस्तेमाल करते हैं, लेकिन रेंज भी, क्वार्टाइल्स भी, परसेंटाइल भी, ये तमाम भी इस्तेमाल होते हैं। और जैसे मैं पहले भी बार बार कह रहा हूँ कि ये टोटल नहीं है, वेरिएंस की इस निकालने के और भी तरीके हैं जो इनसे कम पॉपुलर हैं और इस्तेमाल में कम आते हैं, लिहाजा वो मैंने यहाँ नहीं लिखे। तो ये टोटल डिस्क्रिप्शन है आपके लिए कि डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स जो है वो दो चीज़ों के जानने का नाम है, सेंट्रल टेंडेंसी के मेयर्स और डिस्पर्शन के मेयर निकालने को जानने का नाम डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स है, और इनको जानने के तरीके जो हैं वो मैंने भी आपके सामने बयान किए।